तो दोस्तों, तुर्की के Tb-2 drones को लेकर के एक ऐसी रिपोर्ट सामने निकल करके आई है जिसके बाद में यकीनन पाकिस्तान की इस भिखारी सल्तनत का एक सबसे बड़ा सपना टूट सकता है, जहां पर उनको ये सपने आते थे कि वे तुर्की के Tb-2 drone से जो भारतीय S-400 एयर डिफेंस सिस्टम है उसको ना केवल युद्ध में डिस्ट्रॉय कर देंगे बल्कि इसके बाद में भारत के ऊपर ऐसी बमबारी करेंगे कि भारत को सांस लेने का मौका भी नहीं मिलेगा। लेकिन अब इसी तुर्की के Tb-2 drone को लेकर के रशिया की साइड से एक ऐसी न्यूज़ आई है जिसके बाद में अब आप सबको इसकी जो असलियत है वो भी यहाँ पर पता चल जाएगी और वेस्टर्न मीडिया के द्वारा यहाँ पर इस ड्रोन के लिए कितनी ज़्यादा हाइप बनाई गई उसका भी यहाँ पर आप सबको अंदाज़ा मिल जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप अभी से वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जा करके जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों, यूक्रेन और रशिया की वॉर में यूक्रेन ने जब टर्की से Tb-2 drones को खरीदा तो उसके बाद में शुरुआत में इनकी जो परफॉर्मेंस है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बेटर दिखाई दी थी, ऐसा वेस्टर्न मीडिया का कहना था। लेकिन आज एक रिपोर्ट ऐसी सामने निकल करके आई है जिसके बाद में यहाँ पर रशिया की साइड से ये क्लेम किया गया है कि तुर्की के जो Tb-2 drones है जो कि यूक्रेन के पास थे, तो इन्होंने 90% जो ड्रोन्स है इनको अपने केवल जो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम है इनसे यहाँ पर मार गिराया है। तो अगर आप इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम की बात करते हैं तो यहाँ पर किसी भी तरह की जो मिसाइल है उसका यूज़ नहीं किया जाता है, बल्कि आपके पास जो जैमर्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, रडार है, तो उन्हीं से यहाँ पर कोशिश की जाती है कि जो एरियल टारगेट्स है उनको यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर दिया जाए। तो यहाँ पर ये हार्ड किल नहीं होता है, बल्कि जो ड्रोन के इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं उनको जैम करके, उनको ख़राब करके ये जो ड्रोन्स है ये फ्लाई कंडीशन में नहीं रहते हैं। तो ये एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा दावा है क्योंकि बिना एयर डिफेंस सिस्टम के इस्तेमाल के रशिया ने 90% जो यूक्रेनियन Tb-2 drones है इनको यहाँ पर मार गिराया है। इसके बाद में यहाँ पर स्टोरी में असली ट्विस्ट तब आता है जब यूक्रेन ने शुरुआत में जो Tb-2 drones इस्तेमाल किए तो उस समय तो इनकी काफ़ी सारी न्यूज़ सामने निकल करके आई, इनके कई अलग-अलग जो ऑपरेशंस हैं वे भी सामने निकल करके आई। लेकिन इसके बाद जैसे ही रशिया ने अपने शॉर्ट रेंज के एयर डिफेंस सिस्टम को एक्टिव करके इन ड्रोन्स के खिलाफ में यहाँ पर तैनात किया तो उसके बाद ना केवल रशिया ने कुछ ही दिनों के अंदर सारे जो Tb-2 drones हैं इनको मार गिराए, बल्कि अब अगर आप मौजूदा रिपोर्ट्स को देखते हैं तो आप सबको देखने को ये मिलेगा कि ऑलमोस्ट ये जो ड्रोन है ये अब यूक्रेन और रशिया की वॉर से यहाँ पर बाहर हो चुके हैं, क्योंकि अब इनसे रिलेटेड ना तो कोई खबर आती है और ना ही इनके जो ऑपरेशंस हैं वे वेस्टर्न मीडिया के द्वारा यहाँ पर दिखाए जाते हैं। लेकिन इसके बाद अगर मैं आप सबको इन ड्रोन्स की सफलता के बारे में बताऊँ तो अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में इनको जो सफलता मिली थी तो मेरे हिसाब से मैं इसको ऐसे एक्सप्लेन कर सकता हूँ कि आप एक एग्जाम में बैठे हैं जहाँ पर आपके पास क्वेश्चन पेपर है, लेकिन उसी के साथ में आपकी साइड में जो सॉल्यूशन पेपर है वो भी रखा है। तो इसके बाद आप उस सॉल्यूशन पेपर को देख के सारी जो क्वेश्चन पेपर है उसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ऐसी मैं इसको सफलता मानूंगा क्योंकि उस समय जितने भी अर्मेनिया के एयर डिफेंस सिस्टम थे तो उनको यहाँ पर डिस्ट्रॉय करने का काम किसने किया, उनको डिस्ट्रॉय करने का काम किया इजरायली लोइटरिंग म्यूनिशंस ने। इसके बाद में जो Tb-2 drones है तो इन्होंने खुले मैदान में जो बॉम्बिंग है उसको करने का काम यहाँ पर किया था। तो आप यहाँ पर इसको इस छोटे से एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। लेकिन जैसे ही यहाँ पर केस आता है रशिया जैसे कंट्री का जिसके पास अच्छे खासे एयर डिफेंस सिस्टम भी है, तो वैसे ही ये ड्रोन्स यहाँ पर फेल कर जाता है। इसी के साथ में रशिया की साइड से लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा जो ड्रोन्स है वे यहाँ पर मार गिराए गए हैं, लेकिन इनमें से जो Tb-2 drones है तो उनके जो नंबर है वे लगभग 50 के आसपास थे, जो कि अब रशियन साइड से यहाँ पर ऑलमोस्ट डिस्ट्रॉय कर दिए गए हैं। तो शुरुआत में तो इन ड्रोन्स का जो ऑपरेशंस है वो काफ़ी ज़्यादा बड़े लेवल के ऊपर देखा गया था, हालांकि इतने भी ज़्यादा बड़े लेवल के ऊपर नहीं था, लेकिन जैसे ही रशिया ने रैपिड लेवल के ऊपर इन ड्रोन्स को शूट डाउन करना शुरू किया तो अब ऑलमोस्ट इस पूरी वॉर से इन ड्रोन्स की जो इम्पैक्ट है और साथ में इन्वॉल्वमेंट है, आप सब कह सकते हैं कि वो ख़त्म हो चुकी है। इसी के साथ में कुछ रिपोर्ट्स तो ये भी निकल करके आई थी कि ये ड्रोन केवल एक दिन में पाँच से लेकर के छः ही जो शॉर्टीज़ है उनको यहाँ पर कर पाता है। तो ये सारी जो रिपोर्ट्स हैं तो ये तो थी यूक्रेन और रशिया की वॉर से रिलेटेड। लेकिन इसके बाद आप सबको ये बात भी पता होगी कि पाकिस्तान ने भी ऐसे जो Tb-2 drones है ये भारतीय एयर डिफेंस सिस्टम को सप्रेस करने के लिए खरीदे थे, जहां पर ये सपने देखते थे कि भारत के पास जो S-400 जैसे मल्टी बिलियन यूएस डॉलर के डिफेंस सिस्टम है तो उनको ये केवल कुछ ही डॉलर के जो Tb-2 drones है उनसे यहाँ पर मार गिराएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप भारत की साइड से एयर डिफेंस सिस्टम की बात करते हैं तो आप सबको ये भी देखने को मिलेगा कि सबसे पहले तो हमारी जो खुद की प्रोग्रेस है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर तेज हुई है और इसी के साथ में हमारे जो एयर डिफेंस सिस्टम है ये रशियन एयर डिफेंस सिस्टम के साथ में काफ़ी सारी जो सिमिलरिटीज़ है उनको शेयर करते हैं। इसी के साथ में भारत की साइड से कई शॉर्ट रेंज के एयर डिफेंस सिस्टम इस्तेमाल किए जाते हैं। हम क्यू आर सैम जैसे जो शॉर्ट रेंज के एयर डिफेंस सिस्टम है उनको भी तैयार कर चुके हैं। साथ ही साथ डी आर डी ओ के द्वारा कई जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है जिनसे कि हम इन Tb-2 drones को सॉफ्ट किल और साथ में हार्ड किल यहाँ पर कर सकते हैं। तो यही एक कारण है कि भारत पूरी तरह से इन Tb-2 drones के खिलाफ में तैयार है, जिसके कारण आप सबको ना तो भारतीय वायुसेना के द्वारा कभी इन ड्रोन्स को लेकर के कोई खास कमेंट देखने को मिलती है। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी रिपोर्ट के ऊपर अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ आप सेकंड चैनल को भी जा करके विजिट कर सकते हैं जिसका नाम टेक्नो डिफेंस शॉर्ट है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।